नमस्कार, मैं नित्या सिंह, आप देख रहे हैं JANHITTIMES। कहा जाता है मोहब्बत इबादत होती है, प्रेम पवित्र होता है। ये भी कहा जाता है कि प्यार से पूरी दुनिया को जीता जा सकता है, ऐसा होता है प्यार। लेकिन इस इबादत और पवित्रता की कहानी खून से लिखी जाए तब क्या कहेंगे आप? लेकिन प्यार जब बेदर्द, बेअसर, बेरहम और बेखौफ हो जाए, उसकी दासता खून से लिखी जाए, तब इस प्यार को क्या नाम दिया जाए? इसी इबादत और पवित्रता की कहानी खून से लिखी जाए तब क्या कहेंगे आप? तीन बेटियां, तीन राज्य और तीन बेखौफ हैवान। आपको बता दें कि श्रद्धा हत्याकांड से पहले भी ऐसे ही दो और बेटियों की जान जा चुकी है। ऐसे ही दो सरफिरे आशिक प्यार का दावा कर उन्हें बेमौत मार दिया। अंकिता सिंह, निकिता तोमर और श्रद्धा के केस में बस फर्क इतना है कि श्रद्धा ने शादी की मांग की थी और उसे शादी के बदले दर्दनाक मौत मिला। तीनों कहानियां क्या हैं आपको समझाते हैं। हालांकि shraddha murder case में पूरे देश को हिलाकर रख दिया है। क्या कोई इस तरह भी कर सकता है? 26 साल की श्रद्धा वाकर मुंबई की रहने वाली थी और वह मल्टीनेशनल कंपनी में काम करती थी। वहीं उसकी मुलाकात आफ्ताब से हुई और दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगे। शुरुआत में श्रद्धा ने अपने परिवार को इस रिलेशनशिप के बारे में नहीं बताया था, लेकिन फिर एक दिन उसने बताया कि वो आफ्ताब से प्यार करती है और उसके साथ लिव इन में रहती है। परिवार ने काफ़ी समझाया, लेकिन श्रद्धा नहीं मानी और कुछ वक्त बाद दोनों ने मुंबई छोड़ दिया। दोनों मेहरौली के छतरपुर इलाके में रहने लगे। यहाँ श्रद्धा से लड़ाई होने के बाद आफ्ताब ने उसकी हत्या कर दी और सबके 35 टुकड़े कर एक एक कर सबको जंगल में 18 दिनों तक लगातार फेंकता रहा। जब बेटी का फोन आना बंद हुआ तब उससे परेशान उसके माता-पिता दिल्ली गए तो इस मामले की जानकारी हुई। दिल्ली के मेहरौली में हुई shraddha murder case के पुलिस के हाथ कई अहम सुराग लगे हैं। पता चला है कि आफ्ताब कई डेटिंग ऐप का इस्तेमाल करता था और डेटिंग ऐप के जरिए ही श्रद्धा वालकर से मिला था। पुलिस को यह जानकारी भी मिली है कि आफ्ताब कई लड़कियों के संपर्क में था। इसमें से ज्यादातर महिलाएं डेटिंग ऐप के जरिए उसके संपर्क में आई थी। जांच में यह भी सामने आया है कि पिछले कुछ समय से आफ्ताब ने कई सिम इस्तेमाल कर चुका है। श्रद्धा की हत्या के बाद आफ्ताब ने अपना पुराना मोबाइल फोन ऑनलाइन कंपनी यानी कि OLX को बेच दिया। फिलहाल पुलिस इस फोन को रिकवर करने की कोशिश में जुटी है ताकि उससे भी और कुछ जानकारी मिल सके। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक पुलिस को पूछताछ में आफ्ताब ने बताया कि 18 मई यानी कि मर्डर वाले दिन श्रद्धा उसके बीच घरेलू खर्चे को लेकर झगड़ा हुआ। पुलिस आफ्ताब के खिलाफ और सबूत जुटाने में लगी हुई है। आरोपी आफ्ताब अमीन पूनावाला को दिल्ली पुलिस आज साकेत कोर्ट में पेश करेगी। पुलिस कोर्ट से उसकी रिमांड मांगेगी। दिल्ली पुलिस आफ्ताब का नार्को टेस्ट कराने की तैयारी में लगी है।
ये हत्या लगभग दो साल पहले की है। हरियाणा के बल्लभगढ़ में दिन दहाड़े एक लड़की की गोली मारकर हत्या कर दी गई थी और उस हत्या ने पूरे देश को दहलाकर रख दिया था। यह हत्याकांड ऐसा हत्याकांड था जिसने कई प्रश्न खड़े किए थे। यह मामला था जबरन एक तरफा प्यार में धर्म ना बदलने वाली एक 20 साल की हिंदू लड़की निकिता तोमर का, जिससे तौसीफ एक तरफा प्यार करता था और उसे पीछा भी करता था। निकिता की हत्या से दो वर्ष पहले तौसीफ ने उसका अपहरण भी किया था। तौसीफ निकिता के साथ ही पढ़ता था और वह स्कूल के समय से ही उससे शादी करना चाहता था। यह निकिता ऐसा नहीं चाहती थी और वह आगे भी पढ़ना चाहती थी। आपको बता दें कि निकिता के परिवार के अनुसार जब निकिता का अपहरण किया गया था तो उन्होंने तौसीफ के खिलाफ निकिता के अपहरण के लिए एफआईआर दर्ज भी कराई थी। फिलहाल हालांकि बाद में परिवार वालों ने सामाजिक दबाव के चलते इस एफआईआर को रद्द करा दिया, क्योंकि तौसीफ एक बहुत प्रभावशाली राजनीतिक परिवार से था। निकिता की हत्या के बाद उसके परिवार ने इस बात को अनुभव किया कि उन्होंने यह कदम गलत उठाया था, ऐसा उन्हें नहीं करना चाहिए था। अब हम आपको बताते हैं झारखंड की कहानी जो बिहार से है, जिसका ताल्लुक अंकिता सिंह से है। ऐसा ही झारखंड के दुमका की अंकिता सिंह को एक मनचले युवक ने 17 साल की बारहवीं की छात्रा को जिंदा जला दिया, जो झारखंड के दुमका जिले की रहने वाली थी। उसके घर में पिता और एक छोटा भाई है। मां की पहले ही कैंसर से मृत्यु हो चुकी थी। घर की आर्थिक स्थिति अच्छी नहीं होने के कारण अंकिता पढ़ाई करने के साथ-साथ छोटे बच्चों को ट्यूशन भी पढ़ाती थी। वह बड़ी होकर पुलिस ऑफिसर बनना चाहती थी। अंकिता सिंह को पिछले दो साल से आरोपी शाहरुख खान परेशान करता था। वह लगातार अंकिता को फोन करके दोस्ती करने के लिए दबाव बना रहा था, लेकिन अंकिता उसे बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी। यही नहीं, वह अंकिता को स्कूल जाते समय छोड़ता भी था, जिससे परेशान होकर अंकिता ने स्कूल जाना भी छोड़ दिया था। एक बार शाहरुख ने चोरी छिपे अंकिता के घर में घुसने की कोशिश भी की थी। आखिर में अंकिता के पिता मामले की शिकायत पुलिस से करने के लिए जाने लगे, तब शाहरुख के भाई ने उनसे माफी मांगी और मामले को खत्म करने की बात कही। हालांकि शाहरुख की हरकतों में कोई सुधार नहीं आया। उसके बाद 22 अगस्त को शाहरुख ने अंकिता को फोन किया और बात नहीं करने पर जान से मार देने की धमकी दी। 23 अगस्त को सुबह 4 बजे शाहरुख अंकिता के घर पहुंचा और अंकिता के कमरे में खुली खिड़की में पेट्रोल डालकर आग लगा दिया। जल्द ही आग ने अंकिता को अपनी चपेट में ले लिया। अंकिता की आवाज सुनकर परिवार वाले पहुंचे और आग को बुझाया, लेकिन तब तक अंकिता काफी जल चुकी थी। अंकिता को तुरंत अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां 5 दिनों के बाद संघर्ष करने के बाद उसकी मौत हो गई। ये बस 3 लड़कियों की जिंदगी की दास्तां है। ऐसी भी और कितनी अंकिता, निकिता और श्रद्धा की कहानियां हैं, न जाने उन्हें क्या-क्या झेलना पड़ता होगा। फिलहाल इस खबर में इतना ही। ऐसे ही खबरों को देखने के लिए देखते रहें JANHITTIMES।